हाल पूछ लेने से कौन सा हाल ठीक हो जाता है जनाब बस एक तसलिसी हो जाती है कि इस भीड में भी दुनिया में कोई अपना भी है नजर अंदाज करो उन लोगों को कि नजर अंदाज करो उन लोगों को जो आपके बारे में पीठ पीछे बात करते हैं दोस्त नजर अंदाज करो उन लोगों को जो आपके बारे में पीठ पीछे बात करते हैं क्योंकि वो उसी जगा रहने लाइख है दोस्त हर एक बोली हुई बात को कि हर एक बोली हुई बात को हर एक सुनने वाला नहीं समस्ता जनाब क्योंकि बोलने वाला भावनाय बोलता है और लोग केवल सब्द सुनते हैं जनाब कि होस्यार तुम हो या मैं होस्यार तुम हो या मैं ये वक्त बताएगा जनाब क्योंकि वक्त सच बताता है जनाब अपने जजबात को अपने जजबात को अलफाज में तब्दिल करना जनाब कि किसी की अदा को किसी की अदा को अपने अंदाज में ब्या करना जनाब किसी की अदा को अपने अंदाज में व्या करना ही साइरी है जनाब की अलफाज ऐसे अलफाज ऐसे जो दिल में आसिया बना ले दोस्तो अलफाज ऐसे जो दिल में आसिया बना ले वही साइरी है की जिन्दगी जीना है तो तकलीफ तो होगी ही वरना मरने के बाद तो जलने का भी ऐसास नहीं होता साहब अ अ